Hello everyone, I welcome you all. As you know that we are doing basic accounting terms and in that we are going to discuss some more terms. देखिए, आज का टॉपिक जो हम करने जा रहे हैं इसको समझने के लिए आपको पहले रिसिप्ट्स एंड एक्सपेंडिचर पता होने चाहिए। रिसिप्ट्स का मतलब होता है कि जो चीज़ आपको रिसीव हो रही है, मींस कैश रिसीव हो रहा है, ठीक है। एंड एक्सपेंडिचर का मतलब कि आप एक्सपेंस कर रहे हो, कैश आपके पास से जा रहा है। क्लियर है? रिसिप्ट मींस कैश मिल रहा है और एक्सपेंस मींस कैश जा रहा है। तो revenue receipts का मतलब क्या हो गया? revenue का मतलब होता है रेगुलर, ऐसी इनकम जो कि रेगुलर बेसिस पर आपको होती है, ठीक है। Revenue receipts means regular incomes जो आपको बिजनेस में डे टू डे ट्रांजैक्शंस के टाइम पर रेगुलर बेसिस पर होती हैं, उन्हें हम revenue रिसिप्ट कहते हैं। Just take a look over the examples. Amount received from sale of goods. आपने मार्केट में अपना जो गुड बनाया था वो बेचा है, उसको बेचकर जो कैश आपको रिसीव हो रहा है वो है आपका revenue receipt. रेगुलर बेसिस पर आप सामान बेचते हैं ना, तो रेगुलर बेसिस पर मिलने वाला revenue रिसिप्ट हो जाएगा। सेकंड है कमीशन और फी रिसिप्ट, मतलब कि आप बिजनेस चला रहे हो और बिजनेस में आप किसी पार्टी के लिए कुछ बेनिफिशियल काम कर रहे हो और वो बदले में आपको रेगुलर बेसिस पर कमीशन या फीस दे रही है, तो वो भी आपका revenue रिसिप्ट होगा। Interest and dividend received on investment, आपने किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट खरीदी है, परचेज किया, वहाँ पैसा लगाया है, उस इन्वेस्टमेंट पर बदले में आपको इंटरेस्ट दिया जा रहा है एवरी मंथ, तो वो भी आपका रेगुलर है, इसीलिए revenue रिसिप्ट हो जाएगा। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो ना कई बार एग्जाम में एग्जाम प्रेशर की वजह से भूल जाते हैं कि revenue रिसिप्ट का क्या मतलब है। तो देखिए आर ई यहाँ पर आ रहा है ना, इसी तरह रेगुलर में भी आर ई आ रहा है, तो आपको इससे याद रखना है कि R E R E means revenue का मतलब जो इनकम रेगुलर होती है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट आता है कैपिटल रिसिप्ट्स। कैपिटल रिसिप्ट्स का मतलब ऐसी कमाई जो आपको कभी कभार होती है या साल में एक बार होती है, ठीक है। ये रेगुलर बेसिस पर तो बिल्कुल भी नहीं होती। जैसे कि amount received from sale of fixed asset, आपने मार्केट में अपना फिक्स्ड एसेट बेचा और उसको बेचकर जो आपको कैश मिला वो आपका कैपिटल रिसिप्ट होगा। टेक एग्जाम्पल, जैसे कि आपने सपोज करते हैं फर्नीचर खरीदा था बिजनेस के लिए, फर्नीचर खरीद वो कुछ टाइम के बाद आउट ऑफ फैशन हो गया, दो चार साल बाद आपने उसे मार्केट में बेच दिया, तो बेचकर आपको कैश मिल गया, that is capital receipt.
हमेशा ध्यान रखना कि फिक्स्ड एसेट को बेच के जो पैसा मिलेगा वही यहाँ पर आएगा, क्योंकि फिक्स्ड एसेट लगातार नहीं बेची जाती है। कभी ऐसा नहीं होता फर्नीचर आपने खरीदा और दो महीने बाद बेचकर फिर नया खरीद लोगे, फिर बेच दोगे दस दिन बाद उसको और फिर नया खरीद लोगे, ऐसा नहीं होता। फर्नीचर जो या फिक्स्ड एसेट हमेशा कभी कभार ही खरीदे जाते हैं। नेक्स्ट आता है amount received by way of loans. आपने मार्केट से लोन उठाया है और एक बार में जो लोन उठाया आपने, आपको पैसा मिल गया, वो भी कैपिटल रिसीप्ट के अंदर आएगा, ठीक है। Next move on towards the revenue expenditure. Expenditure I have told you and R E आ रहा है ना, यानी कि ये रेगुलर ऐसे एक्सपेंस हैं जो कि रेगुलर नेचर के हैं, ठीक है। Revenue expenditure means those expenses which are doing on regular basis, like regular expenses during accounting year. Year के अंदर आप जो रेगुलर एक्सपेंस कर रहे हो, जैसे कि अपनी फर्म का रेंट पे करना, एम्प्लॉयज़ की सैलरी देना, लोन के ऊपर इंटरेस्ट आप दे रहे हो, ये सारी चीज़ें रेगुलर होती हैं और इन पर जो पैसा आप दे रहे हो ऑब्वियसली वो खर्चा है आपके लिए, तो ये revenue expenditure हो जाएगा। नेक्स्ट आता है capital expenditure, यानी कि ऐसा एक्सपेंस जो कभी कभार करना पड़ता है या हो सकता है कि साल में सिर्फ एक ही बार करना पड़े, ठीक है। जैसे कि amount spent on purchase of fixed asset and investment. आपने कोई फिक्स्ड एसेट परचेज की है या आपने कोई इन्वेस्टमेंट परचेज की है तो उसको परचेज करने में जो खर्चा आपका आया है ना, उसे हम कहेंगे capital expenditure, ठीक है। बट ऑब्वियस सी बात है कि ये एसेट्स रोज़ रोज़ नहीं खरीदे जाते, कभी कभार खरीदे जाते हैं। नेक्स्ट, ये जो पॉइंट है ना, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, तो इसीलिए मैं यहाँ ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगी। देखिए बच्चे क्या सोचते हैं कि यहाँ पर रिपेयर भी आ गया और यहाँ पर परचेज ऑफ मशीनरी भी आ गया, तो हम इसे रेगुलर माने या हम इसे capital expenditure माने, क्योंकि revenue जो सॉरी क्योंकि जो रिपेयर है वो तो रेगुलर बेसिस पर होती है ना, कुछ कुछ टाइम के बाद आपको अपनी गाड़ी की या मशीन्स की सर्विसिंग करवानी पड़ती है, ये तो रेगुलर हो गया। लेकिन आगे जाके उसने कह दिया कि मशीनरी परचेज की है और मशीनरी तो एसेट है, तो एसेट परचेज तो कैपिटल होता है, तो अब क्या करा जाए, क्या माने इसको, ठीक है ना। तो इसका डाउट आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि अगर आप कोई भी एसेट परचेज करते हो और उसको परचेज करने के ठीक टाइम पर आपने उसके ऊपर अगर कोई एक्स्ट्रा खर्चा कर दिया है तो वो भी उसी एसेट के अंदर जुड़ जाता है और वो जो खर्चा आपने किया है वो revenue नहीं रहता, वो capital expense बन जाता है। इसीलिए अगर आपने कोई मशीनरी परचेज की है या कुछ और काम किया है और उसके टाइम पर आपने रिपेयर की है या वेजेस पे किए हैं, वो कैंसिल हो जाता है और वही capital expenditure बन जाता है। अब आप कहेंगे ऐसा कैसे?
इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप सभी ने मोबाइल फ़ोन्स तो खरीदे होंगे, ठीक है। जब आप एक मोबाइल फ़ोन खरीद के लाते हो, सपोज करते हैं वो आपको पड़ा था ट्वेल्व थाउजेंड में। अब मोबाइल फ़ोन खरीदने के बाद आप क्या खरीदते हो, उसके ऊपर आप टेम्पर ग्लास लगवाते हो, ठीक है, आप उसके अंदर मेमोरी कार्ड डलवाते हो, एक नया सा बड़ी मेमोरी वाला, सॉरी ज़्यादा जीबी वाला आपने मेमोरी कार्ड डलवाया, या आप उसमें और कोई एसेसरीज करवा देते हो। तो सपोज करते हैं इन सभी खर्चे में आपके टू थाउजेंड और लग गए। तो जब कोई आपसे पूछता है कि भैया तूने ये जो फ़ोन खरीदा है कितने में पड़ा, तो आप क्या बताते हो, ट्वेल्व थाउजेंड बताते हो या फोर्टीन थाउजेंड बताते हो? ऑब्वियसली फोर्टीन थाउजेंड बताते हो ना। आप क्या बोलते हो, भाई सब कुछ मिला मुलू के चौदह हज़ार में पड़ा है। इसका मतलब क्या बना कि जब भी कोई एसेट परचेज की जाती है, उसके परचेजिंग के टाइम पर कोई भी खर्चा अगर किया है तो वो उसी एसेट के अंदर जुड़ जाता है, ठीक है। तो वो जो खर्चा आपने किया फिर वो रेवेन्यू नहीं रहता, वो कैपिटल बन जाता है। क्लियर हो गई बात? तो वो आपका कैपिटल नेचर का ही माना जाएगा। अब इसमें एक और वर्ड यूज होता है, erection. Erection of asset. Erection का मतलब क्या होता है? इरेक्शन भी capital expenditure है। इरेक्शन या एक्सटेंशन, ठीक है। एक्सटेंशन का मतलब बढ़ा देना। बढ़ाना मतलब सपोज मेरी एक बिल्डिंग है जो कि दो माले की है, मैं उसके ऊपर थर्ड फ्लोर भी बनाना चाहती हूँ, ठीक है। तो जब मैंने इस पर थर्ड फ्लोर बना दिया तो मैंने अपनी बिल्डिंग को एक्सटेंड कर दिया, बढ़ा दी मैंने अपनी बिल्डिंग, तो वो भी तो capital expenditure ही है। क्या मैं हर दूसरे तीसरे महीने में एक थर्ड फ्लोर बनाऊंगी? नहीं ना, एक बार बन गया सालों साल चलेगा। तो अगर एक्सटेंशन, इरेक्शन इस तरह के वर्ड नजर आएंगे आपको, वो भी capital expenditure में आएगा। क्लियर हो गया यहाँ तक? नेक्स्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे पास टू टाइप्स के बिजनेस होते हैं। पहला बिजनेस वो होता है जिसमें आप बना बनाया सामान खरीदते हो और आगे किसी और पार्टी को बेच देते हो, ठीक है। और सेकंड होता है मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, जिसमें कि आप रॉ मटेरियल परचेज करते हो, उस रॉ मटेरियल से एक नया प्रोडक्ट बनाते हो और फिर उसको मार्केट में बेचते हो, ठीक है। तो अगर आपका ऐसा बिजनेस है जिसमें कि आप गुड्स परचेज करते हो, किसके लिए? रीसेलिंग के लिए, यानी कि बना बनाया सामान खरीदा और मार्केट में बेच दिया, ठीक है। तो जो सामान नहीं बिक पाया उस सामान को हम कहेंगे स्टॉक। एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज करते हैं कि मेरा काम है मोबाइल को बेचना, ठीक है। मेरा एक मोबाइल्स का शोरूम है, मैंने मोबाइल्स परचेज किए हैं फिफ्टी, ठीक है, लेकिन मैं अभी तक मार्केट में सिर्फ थर्टी मोबाइल्स ही बेच पाई हूँ। तो जो ट्वेंटी मोबाइल्स मेरे बिना बिके हुए पड़े हैं, मीन्स जो अनसोल्ड पड़े हैं, उन ट्वेंटी मोबाइल्स को मैं कहूँगी स्टॉक, ठीक है, कि मेरे पास ट्वेंटी मोबाइल्स का स्टॉक पड़ा हुआ है। क्लियर हो गया? दूसरा बिजनेस मैंने आपको कहा मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, जिसमें कि आप रॉ मटेरियल खरीदते हो और फिर उसको फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके बेचते हो। जैसे कि काम है आपका फर्नीचर का, आपने वुड परचेज कर लिया, फिर वुड को कटिंग वगैरह करके आपने उसको नया डिज़ाइन देकर नया तैयार करके मार्केट में बेचा, ठीक है। अब जो मार्केट में सामान नहीं बिक पाया उस सामान को हम कहते हैं inventory. अब हमारे पास फोर टाइप्स की inventory होती हैं।
Inventory of raw material means आपने वुड खरीदा, ठीक है, और उसमें से कुछ वुड का तो आपने फर्नीचर बना लिया, और जो वुड यानी जो लकड़ी आपकी यूज नहीं हुई है उस लकड़ी को हम कहेंगे inventory of raw material. Next है वर्क इन प्रोग्रेस वाली inventory. इसका मतलब है कि कुछ ऐसा वुड है जो अभी तक फाइनल फर्नीचर नहीं बना, वो अभी प्रोग्रेस में है, अभी उसमें प्रोडक्शन चल रहा है, तो ऐसे समा-, ऐसे सामान को हम कहेंगे inventory of work in progress. Next आता है inventory of finished goods, यानी कि आपने फाइनल गुड्स तैयार कर लिए, आपके फर्नीचर बनकर तैयार हैं, लेकिन अभी वो बिके नहीं हैं, ठीक है, वो अनसोल्ड पड़े हुए हैं। तो अगर कोई ऐसा फनी, अ, फिनिश्ड गुड्स है जो कि अनसोल्ड है, उसे हम सी वाला टाइप कहेंगे। नेक्स्ट आता है inventory stock in trade. Stock in trade का मतलब कि आपने अपनी तरफ से तो फर्नीचर बे-, बेच दिया और वो अभी रास्ते में है, अभी वो कंज्यूमर तक पहुँचा नहीं है, ठीक है ना, अभी रास्ते में जा रहा है, तो ऐसे सामान को हम कहेंगे स्टॉक इन ट्रेड। क्लियर हो गया यहाँ तक? अब जो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं मैं यहाँ करवाने चाह रही हूँ आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन में यूज होंगे, तो आपको इनका मीनिंग पता होना चाहिए। देखिए outstanding expenses क्या होते हैं। outstanding expense नाम से पता चल रहा है कि ये खर्चा है, लेकिन कौन सा खर्चा है? ऐसा एक्सपेंस है जो आपने अभी तो पे नहीं किया लेकिन नियर फ्यूचर में आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। इसको एक छोटे से एग्जाम्पल से लेते हैं। मेरे पास कंपनी में टेन एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, उनमें से नाइन एम्प्लॉयज़ की सैलरी मैं दे चुकी हूँ, दस टेंथ एम्प्लॉय की सैलरी मैं अभी नहीं दे पाई क्योंकि मेरे पास कैश अवेलेबल नहीं था, तो मैंने उसे प्रॉमिस किया कि टेन डेज़ के बाद मैं आपकी सैलरी दे दूंगी, ठीक है। तो जो पेमेंट मुझे टेन डेज़ के बाद करनी है वो पेमेंट क्या होगी? Outstanding expense. आउटस्टैंडिंग का मतलब बकाया, जो बाकी रह गया, ठीक है, ऐसा एक्सपेंस जो नियर फ्यूचर में आपको पे करना है और ये एक साल के अंदर ही पे करने होते हैं, तो इसीलिए ये करंट लाइबिलिटी होती है, ठीक है। ये एग्जाम्पल है करंट लाइबिलिटी का, आपको पता होना चाहिए outstanding expense. जैसे कि रिपेयर करवाई आपने अपनी मशीनरी की, फाइव थाउजेंड का खर्चा आया, आपने उसको चार हज़ार दे दिया और बोला वन थाउजेंड में छः दिन बाद दूंगा, तो वो वन थाउजेंड क्या हो गए? Outstanding expense. नेक्स्ट आता है prepaid expense. प्रीपेड का मतलब प्री यानी पहले, पेड यानी पे कर दिया। ऐसा एक्सपेंस जो पहले ही पे कर दिया, अभी उसकी पेमेंट करने की डेट नहीं आई थी, फिर भी आपने पे किया, तो ऐसे एक्सपेंस को हम कहते हैं करंट एसेट्स, ठीक है। क्यों है ये करंट एसेट? क्योंकि इस एक्सपेंस का फायदा आपको फ्यूचर में होता है। लाइक like, आप एक घर में गए, आपने एक रूम रेंट पर ले लिया, रेंट हमेशा एडवांस दिया जाता है, आपने महीने की पहली तारीख में या सेकेंड डेट में आपने रेंट पे कर दिया और उसके बाद पूरा मंथ आप वहां रह रहे हो, ठीक है। तो ऐसा एक्सपेंस जो आपने ऑलरेडी दे दिया और उसका बेनिफिट आपने फुल मंथ उठाया है, वो है prepaid expense.
नेक्स्ट आता है गुडविल। गुडविल का मतलब होता है एक फर्म की रेपुटेशन, एक फर्म का अच्छा नेम फेम क्या है मार्केट में, उसकी क्या रेपुटेशन है, ठीक है। ये accounts में बहुत बार यूज होगा। आप रेपुटेशन नहीं कहेंगे, आप कहेंगे फर्म की गुडविल। और ये हमेशा इनटेंजिबल एसेट होता है। एग्जाम्पल है इनटेंजिबल एसेट का, क्योंकि आप किसी फर्म की रेपुटेशन को ना तो टच कर सकते हो ना देख सकते हो, आप सिर्फ फील कर सकते हो कि इस कंपनी की रेपुटेशन अच्छी है। तो ये जो टॉपिक था आपका basic accounting terms, ये यहीं ख़त्म होता है। And if you have any doubt just please comment box में कमेंट कर दीजिएगा। And don't forget to subscribe my channel. Channel को ज़रूर Subscribe करना और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you. Hello everyone, I welcome you all. As you know that we are doing basic accounting terms and in that we are going to discuss some more terms. देखिए, आज का टॉपिक जो हम करने जा रहे हैं इसको समझने के लिए आपको पहले रिसिप्ट्स एंड एक्सपेंडिचर पता होने चाहिए। रिसिप्ट्स का मतलब होता है कि जो चीज़ आपको रिसीव हो रही है, मींस कैश रिसीव हो रहा है, ठीक है। एंड एक्सपेंडिचर का मतलब कि आप एक्सपेंस कर रहे हो, कैश आपके पास से जा रहा है। क्लियर है? रिसिप्ट मीन्स कैश मिल रहा है और एक्सपेंस मीन्स कैश जा रहा है। तो revenue receipts का मतलब क्या हो गया? revenue का मतलब होता है रेगुलर, ऐसी इनकम जो कि रेगुलर बेसिस पर आपको होती है, ठीक है। Revenue receipts means regular incomes जो आपको बिजनेस में डे टू डे ट्रांजैक्शंस के टाइम पर रेगुलर बेसिस पर होती हैं, उन्हें हम revenue रिसिप्ट कहते हैं। Just take a look over the examples. Amount received from sale of goods. आपने मार्केट में अपना जो गुड बनाया था वो बेचा है, उसको बेचकर जो कैश आपको रिसीव हो रहा है वो है आपका revenue receipt. रेगुलर बेसिस पर आप सामान बेचते हैं ना, तो रेगुलर बेसिस पर मिलने वाला revenue रिसिप्ट हो जाएगा। सेकंड है कमीशन और फी रिसिप्ट, मतलब कि आप बिजनेस चला रहे हो और बिजनेस में आप किसी पार्टी के लिए कुछ बेनिफिशियल काम कर रहे हो और वो बदले में आपको रेगुलर बेसिस पर कमीशन या फीस दे रही है, तो वो भी आपका revenue रिसिप्ट होगा। Interest and dividend received on investment, आपने किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट खरीदी है, परचेज किया, वहाँ पैसा लगाया है, उस इन्वेस्टमेंट पर बदले में आपको इंटरेस्ट दिया जा रहा है एवरी मंथ, तो वो भी आपका रेगुलर है, इसीलिए revenue रिसिप्ट हो जाएगा। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो ना कई बार एग्जाम में एग्जाम प्रेशर की वजह से भूल जाते हैं कि revenue रिसिप्ट का क्या मतलब है। तो देखिए आर ई यहाँ पर आ रहा है ना, इसी तरह रेगुलर में भी आर ई आ रहा है, तो आपको इससे याद रखना है कि R E R E means revenue का मतलब जो इनकम रेगुलर होती है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट आता है कैपिटल रिसिप्ट्स। कैपिटल रिसिप्ट्स का मतलब ऐसी कमाई जो आपको कभी कभार होती है या साल में एक बार होती है, ठीक है। ये रेगुलर बेसिस पर तो बिल्कुल भी नहीं होती। जैसे कि amount received from sale of fixed asset, आपने मार्केट में अपना फिक्स्ड एसेट बेचा और उसको बेचकर जो आपको कैश मिला वो आपका कैपिटल रिसिप्ट होगा।
टेक एग्जाम्पल, जैसे कि आपने सपोज करते हैं फर्नीचर खरीदा था बिजनेस के लिए, फर्नीचर खरीद वो कुछ टाइम के बाद आउट ऑफ फैशन हो गया, दो चार साल बाद आपने उसे मार्केट में बेच दिया, तो बेचकर आपको कैश मिल गया, दैट इज capital receipt. हमेशा ध्यान रखना कि फिक्स्ड एसेट को बेच के जो पैसा मिलेगा वही यहाँ पर आएगा, क्योंकि फिक्स्ड एसेट लगातार नहीं बेची जाती है। कभी ऐसा नहीं होता फर्नीचर आपने खरीदा और दो महीने बाद बेचकर फिर नया खरीद लोगे, फिर बेच दोगे दस दिन बाद उसको और फिर नया खरीद लोगे, ऐसा नहीं होता। फर्नीचर जो या फिक्स्ड एसेट हमेशा कभी कभार ही खरीदे जाते हैं। नेक्स्ट आता है amount received by way of loans. आपने मार्केट से लोन उठाया है और एक बार में जो लोन उठाया आपने, आपको पैसा मिल गया, वो भी कैपिटल रिसीप्ट के अंदर आएगा, ठीक है। Next move on towards the revenue expenditure. Expenditure I have told you and R E आ रहा है ना, यानी कि ये रेगुलर ऐसे एक्सपेंस हैं जो कि रेगुलर नेचर के हैं, ठीक है। Revenue expenditure means those expenses which are doing on regular basis, like regular expenses during accounting year. Year के अंदर आप जो रेगुलर एक्सपेंस कर रहे हो, जैसे कि अपनी फर्म का रेंट पे करना, एम्प्लॉयज़ की सैलरी देना, लोन के ऊपर इंटरेस्ट आप दे रहे हो, ये सारी चीज़ें रेगुलर होती हैं और इन पर जो पैसा आप दे रहे हो ऑब्वियसली वो खर्चा है आपके लिए, तो ये revenue expenditure हो जाएगा। नेक्स्ट आता है capital expenditure, यानी कि ऐसा एक्सपेंस जो कभी कभार करना पड़ता है या हो सकता है कि साल में सिर्फ एक ही बार करना पड़े, ठीक है। जैसे कि amount spent on purchase of fixed asset and investment. आपने कोई फिक्स्ड एसेट परचेज की है या आपने कोई इन्वेस्टमेंट परचेज की है तो उसको परचेज करने में जो खर्चा आपका आया है ना, उसे हम कहेंगे capital expenditure, ठीक है। बट ऑब्वियस सी बात है कि ये एसेट्स रोज़ रोज़ नहीं खरीदे जाते, कभी कभार खरीदे जाते हैं। नेक्स्ट, ये जो पॉइंट है ना, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, तो इसलिए मैं यहाँ ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगी। देखिए बच्चे क्या सोचते हैं कि यहाँ पर रिपेयर भी आ गया और यहाँ पर परचेज ऑफ मशीनरी भी आ गया, तो हम इसे रेगुलर माने या हम इसे capital expenditure माने, क्योंकि revenue जो सॉरी क्योंकि जो रिपेयर है वो तो रेगुलर बेसिस पर होती है ना, कुछ कुछ टाइम के बाद आपको अपनी गाड़ी की या मशीन्स की सर्विसिंग करवानी पड़ती है, ये तो रेगुलर हो गया। लेकिन आगे जाके उसने कह दिया कि मशीनरी परचेज की है और मशीनरी तो एसेट है, तो एसेट परचेज तो कैपिटल होता है, तो अब क्या करा जाए, क्या माने इसको, ठीक है ना। तो इसका डाउट आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि अगर आप कोई भी एसेट परचेज करते हो और उसको परचेज करने के ठीक टाइम पर आपने उसके ऊपर अगर कोई एक्स्ट्रा खर्चा कर दिया है तो वो भी उसी एसेट के अंदर जुड़ जाता है और वो जो खर्चा आपने किया है वो revenue नहीं रहता, वो capital expense बन जाता है। इसीलिए अगर आपने कोई मशीनरी परचेज की है या कुछ और काम किया है और उसके टाइम पर आपने रिपेयर की है या वेजेस पे किए हैं, वो कैंसिल हो जाता है और वही capital expenditure बन जाता है। अब आप कहेंगे ऐसा कैसे?
इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप सभी ने मोबाइल फ़ोन्स तो खरीदे होंगे, ठीक है। जब आप एक मोबाइल फ़ोन खरीद के लाते हो, सपोज करते हैं वो आपको पड़ा था ट्वेल्व थाउजेंड में। अब मोबाइल फ़ोन खरीदने के बाद आप क्या खरीदते हो, उसके ऊपर आप टेम्पर ग्लास लगवाते हो, ठीक है, आप उसके अंदर मेमोरी कार्ड डलवाते हो, एक नया सा बड़ी मेमोरी वाला, सॉरी ज़्यादा जीबी वाला आपने मेमोरी कार्ड डलवाया, या आप उसमें और कोई एसेसरीज करवा देते हो। तो सपोज करते हैं इन सभी खर्चे में आपके टू थाउजेंड और लग गए। तो जब कोई आपसे पूछता है कि भैया तूने ये जो फ़ोन खरीदा है कितने में पड़ा, तो आप क्या बताते हो, ट्वेल्व थाउजेंड बताते हो या फोर्टीन थाउजेंड बताते हो? ऑब्वियसली फोर्टीन थाउजेंड बताते हो ना। आप क्या बोलते हो, भाई सब कुछ मिला मुलू के चौदह हज़ार में पड़ा है। इसका मतलब क्या बना कि जब भी कोई एसेट परचेज की जाती है, उसके परचेजिंग के टाइम पर कोई भी खर्चा अगर किया है तो वो उसी एसेट के अंदर जुड़ जाता है, ठीक है। तो वो जो खर्चा आपने किया फिर वो रेवेन्यू नहीं रहता, वो कैपिटल बन जाता है। क्लियर हो गई बात? तो वो आपका कैपिटल नेचर का ही माना जाएगा। अब इसमें एक और वर्ड यूज होता है, erection. Erection of asset. Erection का मतलब क्या होता है? इरेक्शन भी capital expenditure है। इरेक्शन या एक्सटेंशन, ठीक है। एक्सटेंशन का मतलब बढ़ा देना। बढ़ाना मतलब सपोज मेरी एक बिल्डिंग है जो कि दो माले की है, मैं उसके ऊपर थर्ड फ्लोर भी बनाना चाहती हूँ, ठीक है। तो जब मैंने इस पर थर्ड फ्लोर बना दिया तो मैंने अपनी बिल्डिंग को एक्सटेंड कर दिया, बढ़ा दी मैंने अपनी बिल्डिंग, तो वो भी तो capital expenditure ही है। क्या मैं हर दूसरे तीसरे महीने में एक थर्ड फ्लोर बनाऊंगी? नहीं ना, एक बार बन गया सालों साल चलेगा। तो अगर एक्सटेंशन, इरेक्शन इस तरह के वर्ड नजर आएंगे आपको, वो भी capital expenditure में आएगा। क्लियर हो गया यहाँ तक? नेक्स्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे पास टू टाइप्स के बिजनेस होते हैं। पहला बिजनेस वो होता है जिसमें आप बना बनाया सामान खरीदते हो और आगे किसी और पार्टी को बेच देते हो, ठीक है। और सेकंड होता है मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, जिसमें कि आप रॉ मटेरियल परचेज करते हो, उस रॉ मटेरियल से एक नया प्रोडक्ट बनाते हो और फिर उसको मार्केट में बेचते हो, ठीक है। तो अगर आपका ऐसा बिजनेस है जिसमें कि आप गुड्स परचेज करते हो, किसके लिए? रीसेलिंग के लिए, यानी कि बना बनाया सामान खरीदा और मार्केट में बेच दिया, ठीक है। तो जो सामान नहीं बिक पाया उस सामान को हम कहेंगे स्टॉक। एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज करते हैं कि मेरा काम है मोबाइल को बेचना, ठीक है। मेरा एक मोबाइल्स का शोरूम है, मैंने मोबाइल्स परचेज किए हैं फिफ्टी, ठीक है, लेकिन मैं अभी तक मार्केट में सिर्फ थर्टी मोबाइल्स ही बेच पाई हूँ। तो जो ट्वेंटी मोबाइल्स मेरे बिना बिके हुए पड़े हैं, मीन्स जो अनसोल्ड पड़े हैं, उन ट्वेंटी मोबाइल्स को मैं कहूँगी स्टॉक, ठीक है, कि मेरे पास ट्वेंटी मोबाइल्स का स्टॉक पड़ा हुआ है। क्लियर हो गया? दूसरा बिजनेस मैंने आपको कहा मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, जिसमें कि आप रॉ मटेरियल खरीदते हो और फिर उसको फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके बेचते हो। जैसे कि काम है आपका फर्नीचर का, आपने वुड परचेज कर लिया, फिर वुड को कटिंग वगैरह करके आपने उसको नया डिज़ाइन देकर नया तैयार करके मार्केट में बेचा, ठीक है। अब जो मार्केट में सामान नहीं बिक पाया उस सामान को हम कहते हैं inventory. अब हमारे पास फोर टाइप्स की inventory होती हैं।
Inventory of raw material means आपने वुड खरीदा, ठीक है, और उसमें से कुछ वुड का तो आपने फर्नीचर बना लिया, और जो वुड यानी जो लकड़ी आपकी यूज नहीं हुई है उस लकड़ी को हम कहेंगे inventory of raw material. Next है वर्क इन प्रोग्रेस वाली inventory. इसका मतलब है कि कुछ ऐसा वुड है जो अभी तक फाइनल फर्नीचर नहीं बना, वो अभी प्रोग्रेस में है, अभी उसमें प्रोडक्शन चल रहा है, तो ऐसे समा-, ऐसे सामान को हम कहेंगे inventory of work in progress. Next आता है inventory of finished goods, यानी कि आपने फाइनल गुड्स तैयार कर लिए, आपके फर्नीचर बनकर तैयार हैं, लेकिन अभी वो बिके नहीं हैं, ठीक है, वो अनसोल्ड पड़े हुए हैं। तो अगर कोई ऐसा फनी, अ, फिनिश्ड गुड्स है जो कि अनसोल्ड है, उसे हम सी वाला टाइप कहेंगे। नेक्स्ट आता है inventory stock in trade. Stock in trade का मतलब कि आपने अपनी तरफ से तो फर्नीचर बे-, बेच दिया और वो अभी रास्ते में है, अभी वो कंज्यूमर तक पहुँचा नहीं है, ठीक है ना, अभी रास्ते में जा रहा है, तो ऐसे सामान को हम कहेंगे स्टॉक इन ट्रेड। क्लियर हो गया यहाँ तक? अब जो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं मैं यहाँ करवाने चाह रही हूँ आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन में यूज होंगे, तो आपको इनका मीनिंग पता होना चाहिए। देखिए outstanding expenses क्या होते हैं। outstanding expense नाम से पता चल रहा है कि ये खर्चा है, लेकिन कौन सा खर्चा है? ऐसा एक्सपेंस है जो आपने अभी तो पे नहीं किया, लेकिन नियर फ्यूचर में आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। इसको एक छोटे से एग्जाम्पल से लेते हैं। मेरे पास कंपनी में टेन एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, उनमें से नाइन एम्प्लॉयज़ की सैलरी मैं दे चुकी हूँ, दस टेंथ एम्प्लॉय की सैलरी मैं अभी नहीं दे पाई क्योंकि मेरे पास कैश अवेलेबल नहीं था, तो मैंने उसे प्रॉमिस किया कि टेन डेज़ के बाद मैं आपकी सैलरी दे दूंगी, ठीक है। तो जो पेमेंट मुझे टेन डेज़ के बाद करनी है वो पेमेंट क्या होगी? Outstanding expense. आउटस्टैंडिंग का मतलब बकाया, जो बाकी रह गया, ठीक है, ऐसा एक्सपेंस जो नियर फ्यूचर में आपको पे करना है और ये एक साल के अंदर ही पे करने होते हैं, तो इसीलिए ये करंट लाइबिलिटी होती है, ठीक है। ये एग्जाम्पल है करंट लाइबिलिटी का, आपको पता होना चाहिए outstanding expense. जैसे कि रिपेयर करवाई आपने अपनी मशीनरी की, फाइव थाउजेंड का खर्चा आया, आपने उसको चार हज़ार दे दिया और बोला वन थाउजेंड मैं छः दिन बाद दूंगा, तो वो वन थाउजेंड क्या हो गए? Outstanding expense. नेक्स्ट आता है prepaid expense. प्रीपेड का मतलब प्री यानी पहले, पेड यानी पे कर दिया। ऐसा एक्सपेंस जो पहले ही पे कर दिया, अभी उसकी पेमेंट करने की डेट नहीं आई थी, फिर भी आपने पे किया, तो ऐसे एक्सपेंस को हम कहते हैं करंट एसेट्स, ठीक है। क्यों है ये करंट एसेट? क्योंकि इस एक्सपेंस का फायदा आपको फ्यूचर में होता है। लाइक like, आप एक घर में गए, आपने एक रूम रेंट पर ले लिया, रेंट हमेशा एडवांस दिया जाता है, आपने महीने की पहली तारीख में या सेकेंड डेट में आपने रेंट पे कर दिया और उसके बाद पूरा मंथ आप वहां रह रहे हो, ठीक है। तो ऐसा एक्सपेंस जो आपने ऑलरेडी दे दिया और उसका बेनिफिट आपने फुल मंथ उठाया है, वो है prepaid expense. नेक्स्ट आता है गुडविल।
गुडविल का मतलब होता है एक फर्म की रेपुटेशन, एक फर्म का अच्छा नेम फेम क्या है मार्केट में, उसकी क्या रेपुटेशन है, ठीक है। ये accounts में बहुत बार यूज होगा। आप रेपुटेशन नहीं कहेंगे, आप कहेंगे फर्म की गुडविल। और ये हमेशा इनटेंजिबल एसेट होता है। एग्जाम्पल है इनटेंजिबल एसेट का, क्योंकि आप किसी फर्म की रेपुटेशन को ना तो टच कर सकते हो ना देख सकते हो, आप सिर्फ फील कर सकते हो कि इस कंपनी की रेपुटेशन अच्छी है। तो ये जो टॉपिक था आपका basic accounting terms, ये यहीं ख़त्म होता है। And if you have any doubt just please comment box में कमेंट कर दीजिएगा। And don't forget to subscribe my channel. Channel को ज़रूर Subscribe करना और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you.